हेलो गाइस, क्या हाल चाल। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग एकदम अच्छे होंगे। और आज रोप हीरो आया था अपने स्कूल में छोटे छोटे बच्चों को छोड़ने के लिए, क्योंकि गाइस रोप हीरो के जो बच्चे हैं वो बहुत ज़्यादा छोटे हैं और आप लोगों ने रोप हीरो के बच्चे नहीं देखे हैं ना, तो आप लोग जाकर देख लेना, मैंने वीडियो डाली हुई है। बट अभी हम लोगों को पता है क्या हुआ गाइस, हम लोग ना यहाँ पर स्कूल पे आए थे, तभी भाई टिप्सन का फ़ोन आया और टिप्सन ने बोला है कि गाइस जो रोप हीरो का घर है ना उसके पीछे एक घर था जो कि काफ़ी सालों से बंद पड़ा था और आज अचानक से ना उस घर का गेट खुल गया है। तो आज हम लोग उस घर के अंदर जाकर देखेंगे गाइस कि आखिर उस घर के अंदर ऐसा क्या था जो इतने सालों से उसका गेट बंद ही पड़ा था और आज उसका गेट किसने खोला है। तो चलो यार गाइस फटाफट से हम लोग चलते हैं भाई उस घर में जहाँ पर वो गेट बंद था इतने सालों से। लगता है गाइस कुछ तो गड़बड़ है यार। देखो एक गेट था जो इतने सालों से बंद था और वो अचानक से इतनी जल्दी कैसे खुल गया। मतलब यार गाइज या तो उस घर के अंदर कोई ना कोई चोर वगैरह रहते हैं जो कि गाइज हमें अभी तक पता नहीं था, बट आज सब कुछ पता चल जाएगा उस घर के अंदर जाके। वैसे मेरे को लगता है गाइज कि यार उस घर के अंदर यार कोई भूत वगैरह हुआ तो भाई हमारा क्या होगा। बट यार देखो आपको तो पता ही है गाइज रोप हीरो जो है ना वो किसी भूत वगैरह से नहीं डरता है, क्योंकि यार गाइज देखो आप सब लोगों को भी पता है रोप हीरो इतना खतरनाक है ना भाई, उसके सामने कोई भी टिक नहीं पाता है। तो देखो गाइज अभी फिलहाल हम लोग उस घर के पास आ चुके हैं जिस घर का गेट बंद रहता था, तो आज इस घर का गेट जो है खुला हुआ है। फटाफट से अंदर चलते हैं। और ये क्या गाइज यहाँ पर तो यार लॉक लगा हुआ है, अब मेरे को शायद से इसकी चाबी ढूंढनी पड़ेगी।
यहाँ
तो चलो कोई बात नहीं गाइज, यहाँ पे यार देख लेता हूँ। ओके तो गाइज मेरे को मिली एक ब्लैक कलर की की, तो फटाफट से ढूंढ लेता हूँ। यहाँ पर कुछ तो मिलने वाला है गाइज, क्योंकि यार देखो यहाँ पर खून भी पड़ा है भाई इस घर के अंदर। तो यार ये कौन सी जगह आ गया, मैं कहीं गलत जगह पे तो नहीं आ गया। ओके तो इस घर के अंदर तो गाइज काफ़ी बड़ा रूम है यार, यहाँ पे इतनी सारी जगह नहीं लगती यार मेरे को। वो छोटा सा घर था देखने में, बट उसके अंदर आके देखा ना गाइज मैंने, इतना बड़ा घर है यार ये। और यार मेरे को ऐसा लग रहा है कि इस घर के अंदर कोई और भी है, क्योंकि यार जैसे ही मैं चल रहा हूँ ना तो मुझे चलने की आवाज़ आ रही है किसी और की। ओ ये क्या है, तो ग्रेनी है गाइज। लेकिन ये क्या यार, इसने तो पबजी वाले कपड़े पहने हुए हैं भाई, इसके हाथ में एक पेन भी है गाइस जिससे वो मेरे को मार सकती है। तो अब मेरे को ग्रेनी से बच के रहना पड़ेगा। ओ हो हो, मैं समझ गया गाइस ये ग्रेनी का घर है, बट यहाँ पर सब कुछ ऐसा है जैसे कि गाइस हम लोगों ने पबजी में देखा था। पबजी आप लोगों ने खेला होगा गाइस, उसके अंदर भी सेम टू सेम ऐसी चीज़ें होती है। देखो क्रो बार भी सेम बिल्कुल पबजी के जैसा है। एंड ग्रेनी ने कपड़े भी तो गाइस बिल्कुल पबजी वाले पहने हुए हैं और सिर में लेवल थ्री का हेलमेट भी लगा के रखा है भाई ग्रेनी ने। ये देखो गाइस कैसे आ रही है पीछे पीछे, बट इससे बच के रहूंगा मैं। जब मैं इस घर के अंदर आया था ना गाइस तो मुझे लगा था यार कुछ तो यार देखा देखा लग रहा है, तो अब मुझे पता चल चुका है गाइस ये जो जितने भी घर है ना यहाँ पर इस वाले मैप में, तो गाइस ये सभी घर ना पबजी के अंदर भी मैंने देखे थे, तो इसलिए मेरे को देखा देखा लग रहा था। देखो गाइज यहाँ पर सब कुछ ऐसा लग रहा है जैसे आप लोगों ने देखा होगा, क्योंकि अगर आप लोगों ने पबजी खेला होगा ना तो आप लोगों को पता चल ही गया होगा ये सारे के सारे घर ना गाइज पबजी के जैसे ही बने हुए हैं। और ग्रेनी ने भी पबजी वाले कपड़े पहने हुए हैं, इसका मतलब गाइज ग्रेनी जो है ना वो भी भाई पबजी लवर लगती है मेरे को।
अरे यार आज तो कोई बंदा भी नहीं मिला मुझे चिकन डिनर करने के लिए।
ये पता नहीं यार, आज मेरा चिकन डिनर होएगा भी या नहीं।
देखा यार गाइज आप लोगों ने, ये पबजी लवर ग्रेनी जो है ना भाई साहब आज चिकन डिनर के चक्कर में बैठी है। इसका मतलब कि गाइज ये मेरे को भी मारेगी तभी इसका चिकन डिनर होगा। और ये जो कार खड़ी थी ना जिसमें अभी अभी मैंने एक पहिया लगाया है, वो भी सेम टू सेम बाइक बिल्कुल पबजी वाली कॉपी कर रखी है। एंड यार फटाफट से ना मेरे को ग्रेनी से बच के रहना पड़ेगा। और यार मेरे को कमेंट बॉक्स में बताओ यार किस किस ने पबजी खेला है और पबजी कैसा गेम है यार, मेरे को तो अच्छा लगता है। वैसे आप लोग भी बताओ अगर आप लोगों ने खेला हो तो। देखो गाइज यार ये ग्रेनी।
अरे वाह, अब तो मेरा चिकन डिनर हो ही जाएगा। जल्दी से इसे पकड़ के मार देती हूँ। अरे ये तो मेरे से बच के भाग रहा है। अरे रुको रुको, मैं तुम्हें नहीं मारूंगी।
कोई बात नहीं गाइज, अभी रुको, मेरे पास मिल चुका है यहाँ पर एक बहुत बढ़िया चीज़ जिससे ना अब मैं ग्रेनी को मार सकता हूँ। तो एक काम करता हूँ, यहाँ पे छुप जाता हूँ। जैसे ही ग्रेनी अंदर आएगी ना भाई उसके सिर में बहुत तगड़ा वाला मारूंगा मैं खींच के। तो एक काम करता हूँ, उसका वेट कर लेता हूँ थोड़ी देर यहाँ पर। लेकिन यहाँ पर ग्रेनी आई नहीं क्या गाइज? एक काम करता हूँ, देख लूँ क्या यार बाहर जाकर। एक काम करता हूँ, बाहर जाके देख ही लेता हूँ यार। ओ शिट
फाटे से हेडशॉट, <laughs> चिकन डिनर।
गाइस ग्रेनी ने एक चिकन डिनर तो कर लिया यार, मेरे को हेडशॉट मार दिया था पेन से, बट इस बार हम लोग ग्रेनी के हाथ नहीं आने वाले हैं। एंड मैं यहाँ पर क्या ढूंढ रहा था, ओ ये रहा वो हथौड़ा। गाइस हथौड़ा है क्या है मेरे को नहीं पता, कुल्हाड़ी बोलते हैं हमारे यहाँ पर इसको। तो गाइस यहाँ पर रखिए मेरे को कार चलाने वाला पेट्रोल। तो फटाफट से हम लोग इस पेट्रोल को उठाते हैं और कार में लेकर चलते हैं यार डालने के लिए, क्योंकि यार आप सब लोगों को भी पता है अगर कार चलानी है तो पेट्रोल तो डालना पड़ेगा ना मेरी जान।
आ रही हूँ बेटा, तूने मुझे जान बोला है ना, अब तो मैं तेरी जान ले लूंगी।
अरे नहीं यार गाइज, मैंने ग्रेनी को जान नहीं बोला था और ग्रेनी यहीं पे है, थोड़ा चुप हो जाता हूँ यार। ओके तो शायद से ग्रेनी चली गई है गाइज, तो फटाफट से बाहर जाके देख के आता हूँ एक बार ग्रेनी गई या फिर यहीं है। ओके गाइज ग्रेनी जा चुकी है, तो फटाफट से ऊपर चलते हैं। एंड हमारी गैराज में हमारी एक कार खड़ी है, तो फटाफट से उसके अंदर हम लोग पेट्रोल डालेंगे। बट ग्रेनी इधर भी हो सकती है, बच के रहना पड़ेगा। यहाँ पर ग्रेनी नहीं है, लेकिन शिट यार यहाँ पर ग्रेनी ने कैमरा लगाया हुआ था जिसमें ना गाइज मैं आ चुका हूँ। अब ग्रेनी को पता चल गया कि मैं गैराज में हूँ, तो वो मेरे पास आती ही होगी। फटाफट से निकल लेता हूँ यहाँ से। वो रही देखो गाइज ग्रेनी ऊपर।
मैं उसको नहीं छोड़ूंगी जिसने मेरे टीममेट ग्रैंडपा को हेडशॉट मारा था ए डब्ल्यू एम का।
ओह गाइज ये क्या सुना यार मैंने अभी अभी, ग्रेनी के साथ ग्रैंडपा भी था इस घर के अंदर और उसे किसी ने ना ए डब्ल्यू एम से बहुत तगड़ा वाला हेडशॉट मार दिया। तो ग्रैंडपा मर चुका है, बट ग्रेनी बेचारी अकेली इधर उधर भटक रही है। तो कोई बात नहीं गाइज, फटाफट से हम लोग यहाँ से और भी सामान ढूंढ लेते हैं, क्योंकि गाइज हमें यहाँ से निकलने के लिए ना भाई कार की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि गाइज अंदर का जो गेट था ना वो इस ग्रेनी की बच्ची ने ना बंद कर दिया है, जिस वजह से हम लोग यहाँ से ना बाहर नहीं निकल सकते। तो हम लोग इसीलिए ना गाइज, ओ भाई साहब ग्रेनी आ गई। तो मैं क्या बोल रहा था, हाँ तो गाइज हम लोगों को इसीलिए कार चलानी पड़ेगी और कार से ही गेट तोड़ के जाना पड़ेगा। छुप जाता हूँ। ओ भाई साहब यहाँ पर ग्रेनी आ चुकी है, मेरे को बच के रहना पड़ेगा। ओ भाई साहब हो बच गया यार। गई या नहीं गाइस ग्रेनी बताओ, एक बार ऊपर उठ के देखता हूँ, रुको। हाँ तो गाइस ग्रेनी चली गई यार, बाल बाल बच गया। मेरे को लगा गाइस ग्रेनी ने मेरे को देख लिया था, बट मैं बच गया हूँ यार, अच्छा हुआ। अभी ना यार हम लोग फटाफट से ऊपर चलते हैं गैरेज में, और ये वाला टायर भी हम लोगों को लगाना है कहाँ पे, उस कार के नीचे, क्योंकि गाइस ग्रेनी ने ना यहाँ पर ये जो कार है ना इसके टायर भी निकाल के दुबकाए हुए हैं और इसका फ्यूल वगैरह सब कुछ अलग अलग जगह पे दुबका के रखा है, बट हम लोग सारा सामान ढूंढ ही लेंगे आज। ओके तो अभी हम लोगों को एक प्लैंक की ज़रूरत है, बट प्लैंक हम लोग बाद में उठाएंगे क्योंकि यार मैं कैमरे में आ चुका हूँ और ग्रेनी को पता चल गया होगा। ये देखो गाइस कैसे आ रही है। ओ भाई बच गया, भागो भागो भागो।
रुक जाओ नहीं तो तुम्हें भी AWM का हेडशॉट लगा दूंगी मेरी जान।
ओ नो गाइस ये जो ग्रेनी है ये तो मेरे पीछे ही पड़ गई यार। भाई साहब ये ग्रैंडपा कब मर गया यार, इसके साथ में ही कैसे रहती होगी, मैं तो ये सोच रहा हूँ। अभी ग्रैंडपा जो है ना वो भी मरने के बाद बहुत खुश होगा क्योंकि उसका ना ग्रेनी से पीछा छूट गया है, क्योंकि यार ग्रेनी जो है ना इतना ज़्यादा पकाती होगी उसको बहुत ज़्यादा, और अभी मेरे को परेशान करने पे लगी हुई है ये ग्रेनी। ओके यहाँ क्या रखा है? ओके तो गाइज मेरे को मिल चुकी है यहाँ पर आरी, जिससे काटी जाती है लकड़ी वगैरह। और देखो पबजी वाली ग्रेनी जो है ना सीधी सामने गई है, मेरे को लगता है उसने मेरे को देख लिया है। तो अभी हम लोग, मुझे लग रहा है यहीं खड़ी है। ओ देखा गाइज मुझे पता था यहीं खड़ी थी वो ग्रेनी। कोई बात नहीं, इसको आने देते हैं, हम लोग ऊपर से जाएंगे और नीचे उतर जाएंगे। देखो वो आ रही है ग्रेनी।
अरे यार जब से ये पेन मिला है ना मैं परेशान हो गई हूँ, किसी को गोली भी नहीं मार सकती। शिट यार, मुझे कोई अच्छी गन मिल जाए तो मैं इसे हेडशॉट मार के चिकन डिनर कर लूंगी।
देखो गाइज यहाँ पर ग्रेनी आने वाली है, फटाफट से मैं एक प्लैंक को काट लेता हूँ। ओके तो गाइज अभी मैं फटाफट ऊपर जाता हूँ और मेरा फिर से यार कैमरे में देख लिया है इस ग्रेनी ने, देखो वो आ रही है ऊपर से, तो इसी को नीचे आने देता हूँ पहले। और हाँ यार गाइज अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से करो, कुछ भी करो मुझे नहीं पता, लाइक कर दो। और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो, और चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है तो वीडियो को शेयर कर दो। और कमेंट बॉक्स में बताओ क्या आप भी कभी पहले पबजी लवर थे या अभी भी हो।
अरे बेटा मैं तो बचपन से ही पबजी लवर पैदा हुई थी और तुम्हारे दादा जो है ना ग्रैंडपा, उन्होंने मुझे AWM से हेडशॉट लगाना भी सिखा दिया था।
लेकिन यार मैंने तो ग्रेनी से ये सब पूछा ही नहीं है, मैं तो अपने प्यारे दोस्तों से पूछ रहा था क्या उनको पबजी खेलना पसंद है, लेकिन ये ग्रेनी जो है ना वो मेरे बीच में बहुत बोलती है। तो फटाफट से गाइज हम लोग यहाँ प्लैंक लगाते हैं और ये है कि ग्रीन की जिसकी ज़रूरत पड़ेगी हमें आगे चल के, तो फटाफट से हम लोग यहाँ से आगे चलते हैं। एंड ये है वो लॉक कर, तो फटाफट से हम लोगों ने खोल दिया। एंड मेरे को यहाँ पे किस चीज़ की ज़रूरत पड़ने वाली है गाइज, मुझे ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पर स्क्रू ड्राइवर की। हाँ गाइज मेरे को एक स्क्रू ड्राइवर उठाना पड़ेगा जो कि मैंने देखा था वो नीचे रखा हुआ है। तो फटाफट से हम लोग नीचे चलते हैं एंड जल्दी जल्दी से चलते हैं। यार यहीं पे रखा हुआ था वो स्क्रू ड्राइवर। ओके किधर था यार, ये रहा। तो गाइज हम लोगों को स्क्रू ड्राइवर भी मिल चुका है और अभी हम लोग फटाफट से जाकर सारे के सारे स्क्रू को ढीला कर देंगे। एंड वहाँ पे ना मेरे को पता है ग्रेनी ने जो है ना हमारी पबजी वाली कार की ना की दुपका के रखी हुई है। और यार ये ग्रेनी फिर से नीचे आ रही है। अभी ना गाइज हमारी कार बिल्कुल रेडी है यहाँ से गेट तोड़कर भागने के लिए वापस से अपने सिटी के अंदर। बट यहाँ पर जो है ना गाइज ग्रेनी जो है ना वो हमें बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है, टॉर्चर कर रही है यार, हमें यहाँ से जाने देना नहीं चाहती भाई वो, क्योंकि गाइस फिर वो यहाँ पर अकेली रहेगी तो किसके साथ खेलेगी। देखो अभी तो ये हमारे साथ खेल रही है बट हम लोग इसको खेलने के लिए नहीं आए हैं। हम लोगों को यहाँ से ना गाइस कुछ चीज़ें चुरानी थी जो हम लोगों ने चुरा ली है। बट अब हम लोगों को जाना है फटाफट से नीचे की तरफ जहाँ पर हम लोगों ने प्लैंक लगाया था। ओके प्लैंक तो हमने सामने ही लगाया हुआ है। तो गाइस फटाफट से हम लोग इस प्लैंक से चलते हैं और स्क्रू ड्राइवर से जाकर ना वहाँ से हम लोग उठाने वाले हैं कार की। और ग्रेनी यार बहुत ज़्यादा खतरनाक है गाइज, आप लोगों ने नहीं देखा। बट ये क्या मेरे को लगा यहाँ कार की मिलेगी। ओके तो कार की को कहीं और छुपाया हुआ है बट मेरे को एक कोड मिला है तो फटाफट से हम लोग जाते हैं। और मैंने एक ऐसा रूम देखा था जहाँ पर एक कोड डालना पड़ेगा तभी वो रूम ओपन होगा, वरना खुलेगा नहीं। तो ये रहा वो रूम एंड इसका कोड था थ्री फोर डबल ज़ीरो। ओके तो गाइज़ ये रही वो देखो कार की। भाई साहब ग्रेनी ने कितनी ज़्यादा सिक्योरिटी लगाई हुई थी। अब मुझे पता है ग्रेनी ज़रूर सामने से आएगी मेरे को पकड़ने के लिए। ये देखो गाइज।
अरे बेटा प्लीज़ ये चाबी मुझे दे दो, प्लीज़ प्लीज़, ये तुम्हारे दादा की आखिरी निशानी है, इस कार को मत लेके जाओ ना प्लीज़, रुक जाओ।
हाँ हाँ बुड्ढी मुझे पता है तू अभी थोड़ा सा इमोशनल होके मेरे से बात करेगी और फिर मेरे को पकड़ के फिर से पेन से हेडशॉट मार देगी, बट इस बार हम लोग नहीं रुकेंगे। तो फाइनली गाइज हम लोग उस घर से छुटकर तो आ चुके हैं, बट पता नहीं है मैं कौन सी जगह पे जा रहा हूँ, यहाँ पे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। तो गाइज अभी मुझे सेफ ड्राइविंग करनी पड़ेगी। मिलता हूँ ऐसे ही एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।